A very good morning to my little children आज हम लोग इस कक्षा में हम लोग आज क्लास 4 का हिंदी सब्जेक्ट का पाट चैप्टर 1 जो तुम्हारा है जो चाहो वो पालो तुम इस कवीता के दौरान हम लोग देखेंगे कि किस तरह महेश चंद्र त्रिफाटी जी अपने इस कवीता के दौरा किस तरह उसने हम लोगों को कहा कि अपना काम जो जीवन में जो भी कोई भी कार्य है चाहे वो बरतन दोना हो या आईसी तुम्हारा क्लास 10 की परिक्षा की तयारी हो या कोई बहुत ही बड़ी परिक्षा के लिए तयारी जब हम लोग करते हैं तो कितना महेनत कितना लगन से करते हैं तो वो चाहे दिन भर की छोटी छोटी कार्य हो या फिर बहुत बड़ा कार्य हो उसमें हम लोगों को अपना तन, मन और बहुत उल्लास और खुशी के साथ उस कार्य को मज़ा लेना चाहिए जब हम लोग वो करते हैं तो इस कवीता में हम लोग वही देखेंगे कि किस तरह महेश चंद्रत्रिपाटी जी ने इस कवीता के दोरा हम लोगों को किस तरह सिक्षित किया है, किस तरह हमें खुश रहने को कहा है, कि हम लोग जो भी काम, कार्य जिंदिगी में करते हैं हम लोगों को कैसे करना चाहिए और किस धंग से करना चाहिए ठीक है, तो आएए, हम लोग इस कवीता को पढ़ेंगे जो चाहो वो पालो तुम किसी भी काम को पूरा करनी के लिए सच्ची लगन, परिश्रम और एककद्रता का जरूरी त्वत्थ है कार्यक को आरम करने के बाद कितना ही बाधाय आये मन्जिल तक पहुँच कर ही दम लेना चाहिए तो इस दो लाइन में कवीता का स्वाराज दियावा है कि किस तरह इस कवीता में क्या है और हम लोगों को क्या पढ़ना चाहिए और इस कवीता से हमें क्या सिच्चा मिलती है कि हमारा जो कार्य है वो सच्चे लगन, परिश्रम और एककद्रता से करना चाहिए और जो काम हम लोग आरम करते हैं उसे हम लोगों को समाप करके ही चैन लेना चाहिए बीच में बहुत सारे रिकावटे आते हैं बहुत सारे बाधाये आते हैं तो उन लोगों से उनसे डरना नहीं, बल्कि उनसे सीख लेना है और उसे समाप्त करकर अपना कार्य को आगे बढ़ाना चाहिए. तो आईए हम लोग कवीता पड़ें, जो काम करो उस में डूबो, आनन्द काम में आएगा, हर कठीन काम आसानी से हस्ते हस्ते हो जाएगा, एक दम तन और मन से वो काम को करो, तब जाकर उस काम को करने का तुम्हें आनन्द आएगा, और हर कठीन काम, कोई भी काम जो बहुत कठीन है, जो नहीं हो रहा है, वो असानी से, हराम से हस्ते हस्ते हो जाएगा, पीछे मुढ मुढ कर मत देखो, गती धीमी होतो होने दो, तो पीछे मुढ मुढ कर मत देखो, मतलब कोई भी बाधा है, कोई भी रुकावट है, उससे डरना नहीं है, कोई तुमको परिश्रान कर रहा है, उससे घबराना नहीं है, बलकि अपना काम को एक सही गती से करना चाहिए मन्जिल तक पहुँचे बिना कभी अपने तन को मत सोने दो जब तक तक तुम उस मन्जिल उस काम से जो तुम्हों को फल मिलेगा जब तक वो फल तुम्हें नहीं मिल जाता है तब तक अपने शरीर को सोने नहीं देना है तुम्हारा शरीर सो गया लेकिन तुम्हारा दिमाग चलते रहना चाहिए कि तुम्हारा अगला कदम क्या है, उस कार्य में क्या करना है, उस कार्य से हमको क्या हो सकता है तो वो सब तुम्हें सोच कर रखना है, अपना तन को भी अच्छा से रखना है, ताकि उस काम को अराम से और सही गती के द्वारा तुम उस कार्य को कर सको तुम धून के पक्के रहो सदा, रास्ता ना बदलो बार बार तो कभी कह रहे हैं कि तुम अपने धून, मतलब अपना दिमाग को सही जगा रखो और हमेशा पक्का, उमीद के साथ उस काम में आगे बढ़ते रहो रास्ता ना बदलो बार बार, कभी कभी क्या होता है कि हम लोगों कुछ काम मिलता है, तो हम लोग कभी कभी क्या करते हैं कि कुछ कामों के लिए शॉटकट यूस करते हैं आसान रास्ता चुनते हैं, काम तो हो जाता है, लेकिन उसका परिनाम जो होना चाहिए, वो हमें नहीं मिल पाता है, तो इसलिए कभी भी आसान रास्ता नहीं लेना चाहिए, बल्कि एक ऐसा रास्ता लेना चाहिए, जिससे हमें कुछ सीखने को मिले, और उस काम पूरा हो जा जनी के बाद जो खुशी जो उत्पन होगा हमारे मन में वो हम लोगों का परिणाम रहेगा तो इसलिए हमें कभी भी आसान रास्ता नहीं लेना चाहिए बलकि ऐसा रास्ता लेना चाहिए जिसमें तुम कुछ सीखो और आगे बढ़ते रहो सीखो पत की बढ़ाओं को मुश्कुरा करना नमस्कार तो कभी कह रहे हैं कि जो तुम्हारे रास्ते में बढ़ाएं आएंगे उससे कुछ सीखो कि हाँ उस रास्ता में जैसे हम लोग कभी भी जैसे तुम लोग स्कूल आता है तो तुम लोग पता है कि रास्ता में कितना सारे बंप है कितना सारे गड़े हैं क्योंकि तुम लोग वो रास्ता से हमेशा आना जाना करता है तो उसी तरह जब तुम कोई काम करते हो तो उस बाधा को पहचानो और उससे सीख लो और मुश्करा कर उसे नमस्कार कहो और उस बाधा को पार करो और अपना काम में आगे बढ़ जाओ बढ़ते जाए सनचरन, न तो आनन्द से, खुशी से तुम्हारा जब चरन यानी पैर, यानी जब चुम चलोगे और उस खुशी से जब चलोगे तब उल्लास रिदय में बना रहेगा तो उल्लास यानी खुशी रिदय में रहे बना सच मानों वा दिन दूर नहीं जब फलीभूत होगा सपना मतलब अगर तुम उस मार्ग में सही से खुशी से आगे बढ़ते जाओगे तो तुम्हारा जो सपना है जो लक्ष है वो एक दिन जरूर पूरा होगा और जब वो पूरा होगा तो तुम्हें एक अच्छा एक पॉजिटिव सा रिजल्ट मिलेगा और वही तुम्हारा फल होगा और भै मत मानो अंदकार से दीपक एक जला लो तुम तो अंदकार से भै नहीं डरना नहीं है उसके लिए एक दीपक जला लो जैसे जब भी तुम्हारे घर में करेंट जाता है तो तुम क्या करता है कि तुम अंदेरे में ही रहते हो तुम लोग नहीं तुम्हारे मंपी पापा दीदी या तुम क्या करते हो कि रॉष्णी के लिए या तो अपना फोन का फ्लैसलाइट ओन कर लेते हो या तुम्हारे घर में torch है तो torch on कर लेते हो या फिर अगर तुम्हारे घर में candle है तो candle जला लेते हो क्योंकि हम लोगों को आदत है रौशनी में रहने का अन्दकार में क्या होता है कि हम लोग कुछ उट लग सकता है हम लोग गिर सकते हैं इसलिए जब कभी भी अंधकार तुम्हारे रास्ते में आता है तो एक दीब जलाओ, एक उजाला लाओ ताकि तुम उस रास्ता को रास्ता में जो अंधेरा है उसे अटा सके वैवधानों को मीत बना कर जो चाहो वो वा पालो तुम वैवधानों यानि रुकावटे जो तुम्हारे रास्ता में आते हैं उसे मीत, मीत यानि अपना दोस्त बना लो और उस बाधा को अराम से हस्ते वे पूरा कर लो तो इस कवीता में हम लोग देखें कि किस तरह महेश सिंग त्रिपाठी जी ने अपने कवीता के द्वारा हमें सीख दिया है कि कार्य और कर्तव्य को कैसे करना चाहिए और उनसे हमें क्या-क्या सीख लेना चाहिए ठीके तो इस कवीता का जो सारान से वो समापत हो चुका है हम लोग क्या करें कि जो सब दर्थ है यहाँ पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस दस सब दर्थ है जो तुम लोगों को अपने हिंदी एक्सेसाइज बुक में लिखना है ठीके और याद करना है ठीक कि सब दर्थ लिखना है कवीता को एक बार अपने कॉपी में एक्सेसाइज बुक में भी लिखना है और और हम लोग अभ्यास पाट ग्यान मौखिक का एक एक्सेसाइज अभी लिखेंगे ठीक है झाल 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 झाल